हेलो फ्रेंड्स आज मैं बनाओंगी बहुत ही सिंपल तरीके से और स्वादिश्ट बनने वाले घी तुरई के भजिये इसके लिए मैंने ली है दो घी तुरई हाफ टीसपून नमक, वनफौर टीसपून अजवाईन, वनफौर टीसपून बेकिंग सोडा, वन कप बेशन और हाफ कप पानी और तलने के लिए तेल भजिये बनाने के लिए हम गी तुरई को पहले इस तरह से कट कर लेंगे इसको कट करने के बाद अब हम बेशन का गोल बना लेते हैं उसके लिए हम लेते हैं एक बर्तर और उसमें डालते हैं एक कप बेशन अब इसमें आड़ करते हैं हाफ टीजपून नमक, वनफोर टीजपून अजवाइन और इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए मिक्स करेंगे हमें आटे को अच्छे से मिक्स करना है एक मिनित तक अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा आटा ऐसे स्मूथ बन गया है अब इसमें अड़ करते हैं बेकिंग सोडा और इसे अच्छे से फेट लेंगे अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रखेंगे तेल अच्छे से गरम होने के बाद हम एक तीस्पुन गरम तेल को बैटर में एड़ कर लेंगे ऐसा करने से हमारे भज़िये बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे बैटर में तेल एड़ करने के बाद हम उसे अच्छे से फिर एक बार मिक्स कर लेते हैं हमारा बैटर अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसमें कट की हुई तूरई एड़ करते हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हमारा तेल भी गरम हो चुका है अब हम ग्यास की फ्लेम मीडियम कर देते हैं और हमारे भजियों को बैचेस में तल लेंगे तो फ्रेंट्स हमारे भजिये रेडी हो चुके हैं तो आप भी इसे ज़रूर ट्राइ कीजिए और एंजॉय कीजिए इसे मौनसूर में और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताईए थांक्यू फॉर वाचिंग